MADHYA PRADESH की धरोहर प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। प्राचीन भारत में मंदिर निर्माण के सबसे पहले व्यवस्थित साक्ष्य गुप्त काल से प्राप्त होते हैं। समय के साथ धीरे धीरे प्रारंभिक मध्यकाल में मंदिर निर्माण की व्यवस्थित शैलियां हमारे सामने आती हैं, जिनको हम nagar shaili, besar shaili और द्रविड़ शैली के नाम से जानते हैं। nagar shaili जो कि उत्तर भारत के अलग अलग क्षेत्रों में प्रचलन में थी, स्थानीय संस्कृतियों को ग्रहण करते हुए अलग अलग क्षेत्रों में इसकी विभिन्न उपशैलियां भी उभरी। एक उपशैली का नाम है bhumija shaili, जिसके मंदिर हमें गुजरात, राजस्थान और पश्चिमी मध्य प्रदेश के अलग अलग क्षेत्रों में प्राप्त होते हैं। इसी bhumija shaili से प्रभावित एक मंदिर है ग्वालियर का सास बहू मंदिर, जो मध्य प्रदेश की धरोहर प्रोग्राम में आज हमारा टॉपिक होगा। इस सास बहू मंदिर की एक सामान्य संरचना आप देख सकते हैं और इस शैली में कुछ ना कुछ अंतर भी आपको देखने को मिलेगा nagar shaili से। nagar shaili और इस अंतर पर हम मुख्य रूप से चर्चा करेंगे कि किस प्रकार ये nagar shaili की एक उपशैली bhumija shaili से प्रभावित है। सबसे पहले देख लेते हैं कि इस टॉपिक के अंतर्गत हमारे चर्चा के क्या पक्ष रहेंगे। सबसे पहले हम सास बहू मंदिर की भौगोलिक अवस्थिति के बारे में जानेंगे, फिर इसके इतिहास और इससे जुड़ी हुई कुछ मान्यताओं पर सामान्य रूप से बात होगी, फिर बात होगी इसकी स्थापत्यगत संरचनाओं पर, जैसा कि मैंने बताया कि इसमें विशेष रूप से bhumija shaili की विशेषताओं पर चर्चा होगी। फिर आपके लिए एक प्रश्न होगा, इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सास बहू मंदिर ग्वालियर की भौगोलिक अवस्थिति को जानते हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि ये ग्वालियर में, मध्य प्रदेश के एक जिले ग्वालियर में स्थित है, जो न्यू दिल्ली से लगभग दक्षिण पूर्व में पड़ता है और मध्य प्रदेश का एक उत्तरी जिला है। ग्वालियर के किले के परिसर के भीतर ही इसकी स्थिति है और ग्वालियर के किले के टॉपिक में हमने चर्चा की थी कि जो ग्वालियर का किला है वो एक पहाड़ी पर स्थित है, जिसको हम गोप पहाड़ी कहते हैं और सामान्य रूप से उसको गोपांचल के नाम से जाना जाता है। ग्वालियर का किला लगभग तीन दशमलव दो किलो, स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में फैला है और इसकी जो बाहरी दीवार है वो लगभग तीन किलोमीटर के आसपास है और कई बार इसकी जो लंबाई है वो दस किलोमीटर भी बताई जाती है कई कई अध्ययनों में। इसी के भीतर सास बहू मंदिर की अवस्थिति है। अब हम इसके इतिहास के पक्षों को देख लेते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि जो ग्वालियर के किले का निर्माण है वो आठवीं शताब्दी में इसके निर्माण की शुरुआत हो गई थी। जब हम इसके इतिहास के पक्षों पर प्रकाश डालेंगे तो थोड़ा सा ग्वालियर का भी देखते हैं कि ग्वालियर के किले का निर्माण कब हुआ था। ग्वालियर के किले का निर्माण हमने उस टॉपिक में चर्चा की थी कि ग्वालियर के किले के टॉपिक में कि आठवीं सदी में इस किले की बाहरी दीवार का निर्माण एक स्थानीय सरदार, जिसको सूर्य सेन या सूरज सेन के नाम से जाना जाता है, उसके द्वारा करवाया गया था। लेकिन इस किले का जो व्यवस्थित निर्माण है वो पंद्रहवीं सदी के एक शासक, जिनका नाम था राजा मानसिंह तोमर, मानसिंह तोमर, और जिनका शासनकाल चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ सोलह ईस्वी तक था, इनके द्वारा इसका व्यवस्थित रूप से निर्माण करवाया गया था। इसी के भीतर, इस परिसर के भीतर ही एक सास बहू मंदिर का निर्माण, सास बहू मंदिर का निर्माण एक हजार तिरानवे ईस्वी में कच्छप घात वंश के शासक, कच्छप घात, इसका शाब्दिक अर्थ है कछुए को मारने वाला, कच्छप घात राजवंश के शासक महिपाल द्वारा करवाया गया था। आप जानते हैं कि इस कच्छप घात ये जो थे ये पूर्वज थे आमेर के कछवाहा शासकों के, जिन्होंने आमेर को अपनी राजधानी बनाया था। कच्छप घात गुर्जर प्रतिहार शासक, गुर्जर प्रतिहार और चंदेलों के अलग-अलग समय पर सामंत रहे थे, लेकिन जैसे ही ये शक्तिशाली हुए इन्होंने इस क्षेत्र में, ग्वालियर के क्षेत्र में एक राज्य का निर्माण किया और ग्वालियर के किले के भीतर इन्होंने एक सास बहू मंदिर का निर्माण करवाया। इसके अंतर्गत अलग-अलग तरह की मान्यताएं हैं इस मंदिर को लेकर के। एक मान्यता यह है कि इस किले का जो निर्माण है वो कीर्ति सिंह, राजा कीर्ति सिंह द्वारा अपनी सास और पत्नी के सम्मान में करवाया गया था और इसलिए यह सद्भाव का प्रतीक है, सद्भाव का प्रतीक है। एक और मान्यता इससे जुड़ी हुई है कि इस मंदिर, जैसे कि आप जानते हैं कि ये दरअसल सास बहू मंदिर दो मंदिर हैं, इनमें सास मंदिर बड़ा मंदिर है और बहू मंदिर एक छोटे प्रकार का मंदिर है। तो इसमें एक मान्यता यह है कि इस मंदिर का दरअसल जो निर्माण हुआ था वो निर्माण सहस्त्र बाहु, सहस्त्र बाहु मंदिर के रूप में करवाया गया था, जो विष्णु को समर्पित था, भगवान विष्णु को समर्पित था। और यहाँ भगवान विष्णु की एक हजार हाथों वाली एक प्रतिमा भी स्थापित थी। एक मान्यता यह है। एक और मान्यता है, मान्यता यह है कि यहाँ महिपाल शासक जो महिपाल थे उनकी पत्नी भगवान विष्णु की भक्त थी और इनकी जो पुत्र वधू थी ये भगवान शिव की भक्त थी। तो पत्नी पूजा किया करती थी सहस्त्र बाहु मंदिर में और पत्नी की पूजा के लिए इन्होंने इसी मंदिर की एक प्रतिकृति का निर्माण करवाया जिसको हम जानते हैं, जो भगवान शिव को समर्पित थे, जिसको हम जानते हैं बहु मंदिर। तो इस मंदिर को लेकर अलग अलग तरह की ऐतिहासिक मान्यताएं भी है। अब हम इसके स्थापत्यगत पक्षों को देखते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि दो मंदिर हैं, एक मंदिर है सास मंदिर और दूसरा मंदिर है बहु मंदिर। सास मंदिर बड़े प्रकार का मंदिर है, इसकी एक सामान्य रेखा चित्र आप यहाँ देख सकते हैं। और जो बहु मंदिर है वो इसी मंदिर की प्रतिकृति है, जो एक छोटे प्रकार का मंदिर है। इस मंदिर में प्रवेश के तीन द्वार हैं और चौथी तरफ एक सामान्य कमरा है जो सामान्य रूप से बंद रहता है और इसी तरह से इसकी भी आकृति है। इसमें एक गर्भगृह है जो वर्गाकार प्रकार का गर्भगृह है और इसी तरह से यहाँ भी एक गर्भगृह है जो वर्गाकार प्रकार का गर्भगृह है। इसके स्तंभों पर और इसकी दीवारों पर महाभारत और रामायण की अलग-अलग कथाओं का चित्रण किया गया है, उनकी कहानियों को कथा के रूप में व्यक्त किया गया है। इतिहास के अलग-अलग समय पर ये अलग-अलग तरह के आक्रमणों का शिकार रहा है, इसलिए इसकी दीवारों पर और इसके स्तंभों पर जो आकृतियां बनी हुई हैं, जो मूर्तियां बनी हुई हैं, उनमें से बहुत सी आकृतियां, मूर्तियां खंडित अवस्था में हैं, खंडित अवस्था में देखने को मिलेगी। अब हम इसके जो सामान्य चित्र है उसके आधार पर इसकी स्थापत्यगत संरचनाओं को समझने का प्रयास करते हैं। ये सास मंदिर की दो संरचनाएं हैं और उसी की प्रतिकृति दो मंदिर बहु मंदिर की है। अब हम जब इसके वास्तुकलात्मक पक्षों पर चर्चा करें तो सबसे पहले हमें देखना चाहिए कि ये एक प्लेटफॉर्म पर निर्मित है। इस प्लेटफॉर्म को किस नाम से जाना जाता है? पहले भी हमने चर्चा की है, जगती के नाम से जाना जाता है। इस जगती की जो लंबाई है वो 100 फीट है और इसकी जो चौड़ाई है वो तिरसठ फीट है। जब आप इस मंदिर में प्रवेश करेंगे तो इस मंदिर में प्रवेश करने के बाद ही एकदम आपको द्वार मंडप देखने को मिलेगा, जो चार स्तंभों पर खड़ी हुई एक संरचना है। यानी आप सबसे पहले द्वार मंडप में प्रवेश करेंगे। द्वार मंडप के बाद एक मुख्य मंडप आएगा। मुख्य मंडप को मंदिर के गर्भगृही, जहां पर भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित है, उससे जोड़ने वाला एक आयताकार कक्ष होगा जो कि अंतराल कहलाता है। आपको याद होगा कि इस तरह की संरचना nagar shaili की प्रमुख विशेषता है। द्वार मंडप, मंडप, अंतराल और गर्भगृह, ये सारी संरचना nagar shaili के मंदिरों को अभिव्यक्त करती है। अभी हमने चर्चा की थी कि nagar shaili की एक उपशैली भूमिजा शैली को प्रभावित कर से प्रभावित है। जब हम भूमिजा शैली की बात करते हैं तो भूमिजा शैली का सबसे प्रमुख प्रभाव होता है मंदिरों के शिखरों पर।
उस शिखर की चर्चा हम यहाँ देख ले, कर लेते हैं। जैसे आप ये देखेंगे कि ये शिखर है, हालाँकि यहाँ पर ज्यादा ही समतल प्रकार का शिखर आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसके बारे में कहा जाता है कि इसका जो नुकीले प्रकार का शिखर था वो विभिन्न आक्रमणों का शिकार हुआ और अब नुकीले प्रकार का शिखर विद्यमान नहीं है। लेकिन इससे भी हम भूमिजा शैली के प्रभाव को समझ सकते हैं। जैसे भूमिजा शैली में क्या होता था कि जैसे ये मंदिर का प्लेटफॉर्म हुआ और उसके बाद शिखरों का निर्माण होता है nagar shaili में। भूमिजा शैली में प्रभाव क्या होता था कि जैसे मंदिरों का शिखर ऊपर की तरफ बढ़ता था तो इसमें वर्ग और वृत्त दोनों का प्रभाव रहता था। इसके चार कोनों पर एक प्रकार का फलक, इसमें चार फलक होते थे, चार कोनों पर चार फलक, और निचले साइड में फलक के नीचे घोड़े की नाल का आकार का एक चैत्य गवाक्ष होता था, घोड़े की नाल के आकार का। और जब ये ऊपर की तरफ बढ़ते थे मंदिर तो इसमें छोटे-छोटे प्रकार के इस प्रकार के शिखर बने होते थे, लड़ियों के रूप में शिखर बने होते थे इस तरह से। ये क्षैतिज रूप में भी होते थे और ऊपर की तरफ बढ़ते हुए भी होते थे। जैसे आपको देखने को मिलेगा कि किस प्रकार से यहाँ छोटे-छोटे प्रकार के शिखर ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं। और इसके चार फलक जो होते थे, एक फलक, दो फलक और दो फलक उधर की साइड, इन फलकों की जो संख्या है दो फलक के बीच भीतर जो ये छोटे-छोटे शिखर हैं, अगर इनकी क्षैतिज रूप में आप गणना करेंगे एक दो तीन चार, तो क्षैतिज रूप में इनकी संख्या तीन से पांच होती थी। और अगर आप इनकी ऊर्ध्वाधर रूप में गणना करेंगे एक दो तीन चार पांच, तो इनकी संख्या पांच से नौ होती थी। ये भूमिजा शैली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी, जिससे सास बहू मंदिर महत्वपूर्ण हो जाता है और इसलिए आज हमारी चर्चा का विषय बना है। अगर हम बात करें इसके भी जो स्तंभ हैं वो अलंकृत प्रकार के स्तंभ हैं और यहाँ पर अलग-अलग तरह की आकृतियां बनी हुई हैं, स्तंभों पर भी और दीवारों पर भी, जो महाभारत और रामायण की अलग-अलग कथाओं को चित्रित करती हैं और साथ ही विष्णु, भगवान विष्णु, भगवान शिव और शक्ति की पूजा से संबंधित हैं। और इनमें से बहुत सी आकृतियों को अलग-अलग आक्रमणों में तोड़ दिया गया है, वो खंडित अवस्था में है, नष्ट अवस्था में आपको देखने को मिलेगी। अगर आप बात करें बहु मंदिर की, तो बहु मंदिर में भी आप देखते हैं कि जब आप प्रवेश करेंगे तो आपको एक द्वार मंडप देखने को मिलेगा। द्वार मंडप के बाद मंडप की स्थिति है। मंडप इसका बारह स्तंभों पर खड़ा है और वर्गाकार प्रकार का स्तंभ है, वर्गाकार प्रकार का मंडप है, जो कि इसके साथ साथ जब आप इस मंडप से अंदर की तरफ प्रवेश करेंगे तो आपको एक गर्भगृह की भी अवस्थिति देखने को मिलेगी। ये जो गर्भगृह है ये चार स्तंभों पर खड़ा है और इसके एक वर्गाकार है, ये भी वर्गाकार है, और इसकी एक तरफ की जो लंबाई है, क्योंकि वर्गाकार है तो एक तरफ की जो लंबाई है वो नौ दशमलव तीन तीन फीट के बराबर है। ये कुछ सामान्य विशेषताएं थी सास बहू मंदिर की। अब हम इनसे संबंधित एक प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या है? सास बहू मंदिर ग्वालियर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? पहला कथन है, इस मंदिर का निर्माण ग्वालियर किला परिसर में ग्यारहवीं शताब्दी में किया गया था। दूसरा आपका कथन है, ये वस्तुतः दो मंदिर हैं जो मंदिर निर्माण की भूमिजा शैली से प्रभावित हैं। आपके ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिए। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।